नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ADDA MCQ GK में। दोस्तों, आज हम राजस्थान के राज व्यवस्था से महत्वपूर्ण टॉपिक राज्यपाल को पढ़ेंगे। दोस्तों, राज्यपाल से संबंधित महत्वपूर्ण सौ प्रश्नों को आज हम पढ़ेंगे। दोस्तों, शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल ADDA MCQ GK को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि दोस्तों हम महत्वपूर्ण प्रश्नों के वीडियो डालते रहते हैं। दोस्तों, यह चैनल केवल एमसीक्यू प्रश्नों को ही समर्पित है, जो आपके आगे में आने वाली विभिन्न परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। ये प्रश्न आपकी किसी भी प्रकार की परीक्षा में बेहद ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न के साथ। दोस्तों, आज का पहला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में प्रावधान है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा? तो दोस्तों, यह प्रावधान अनुच्छेद एक सौ तिरपन में, जिसके तहत प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। दोस्तों, बता दें कि राज्यों के पुनर्गठन के बाद उन्नीस सौ छप्पन में दोस्तों प्रावधान किया गया, यानी दोस्तों सातवें संविधान संशोधन के अंतर्गत प्रावधान किया गया कि एक व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल हो सकता है। दोस्तों, इस प्रश्न का सही उत्तर का ऑप्शन है। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान के प्रथम नियुक्त राज्यपाल कौन है? दोस्तों, राजस्थान के प्रथम नियुक्त राज्यपाल है श्री गुरुमुख निहाल सिंह जी। इसका सही उत्तर का ऑप्शन द. चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? दोस्तों, राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल थी श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह जी पाटिल, जो दोस्तों बाद में इन्होंने इस्तीफा दे दिया था और ये दोस्तों भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति भी बनी। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। तो दोस्तों, राज्यपाल की नियुक्ति अनुच्छेद 155 के तहत 155 के तहत राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। और दोस्तों, राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपने पद पर बना रहता है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन अ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। राजस्थान में जब आखिरी बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया तब राज्य के राज्यपाल कौन थे? तो दोस्तों, जब आखिरी बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया तब राज्य के राज्यपाल एम चेन्ना रेड्डी थे। दोस्तों, अब तक राजस्थान में कुल चार बार राष्ट्रपति शासन लग चुका है। दोस्तों, पहला राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ सड़सठ में लगा था, दूसरा राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ सतहत्तर में, और दोस्तों तीसरा राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ अस्सी में, और चौथा राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ बानवे में लगा था। दोस्तों, चौथा राष्ट्रपति शासन यानी अंतिम राष्ट्रपति शासन लगने के समय राजस्थान के राज्यपाल एम चेन्ना रेड्डी थे।
और दोस्तों उस समय सीएम यानी मुख्यमंत्री भैरों सिंह शेखावत थे। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। दोस्तों पहला कथन है, राज्य का राज्यपाल अपने पद पर राष्ट्रपति की इच्छा पर्यंत ही रहता है, जो कि दोस्तों सही है। राज्यपाल की नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। दोस्तों यह कथन गलत हो जाएगा। राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन स, यानी एक सही है और दोस्तों दूसरा कथन गलत है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। राजस्थान के निम्नलिखित राज्यपालों में से किसने अपने पद से त्यागपत्र दिया था? दोस्तों इन सभी राज्यपालों में से मदन लाल खुराना जी ने अपने पद से त्यागपत्र दे दिया था। दोस्तों मदन लाल खुराना जी दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और दोस्तों सक्रिय राजनीति में जाने के लिए इन्होंने अपने पद से त्यागपत्र दे दिया था। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान में जब पहली बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया तब राज्य के राज्यपाल कौन थे? दोस्तों राज्य में सबसे पहला राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ सड़सठ में लगा था और दोस्तों उस समय राष्ट्रपति उस समय राज्यपाल संपूर्णानंद जी थे। दोस्तों राष्ट्रपति शासन क्यों लगा था उन्नीस सौ सड़सठ में? दोस्तों किसी भी दल को पूर्ण बहुमत नहीं मिला था, इस कारण राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाया गया। बाद में दोस्तों बहुमत से मोहनलाल सुखाड़िया जी ने सरकार बनाई। दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन स, यानी पहली बार राष्ट्रपति शासन लगने समय संपूर्णानंद जी राजस्थान के राज्यपाल थे। इसका उत्तर ऑप्शन स सही होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। राज्यपाल अपना त्याग पत्र संबोधित करता है। तो दोस्तों राज्यपाल अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को संबोधित करता है और दोस्तों ये किस अनुच्छेद के तहत करता है? तो दोस्तों ये अनुच्छेद एक सौ छप्पन के तहत राज्यपाल अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को संबोधित करता है। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल पद हेतु न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित है। दोस्तों राज्यपाल के पद के लिए योग्यता का उल्लेख अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में इसका उल्लेख किया गया है, यानी राज्यपाल पद के लिए योग्यता का उल्लेख एक सौ सत्तावन में। दोस्तों राज्यपाल पद की योग्यता क्या है? तो इनकी पद की योग्यता है कि ये भारत के नागरिक होने चाहिए और दोस्तों 35 वर्ष आयु इनकी होनी चाहिए और दोस्तों किसी भी लाभ के पद पर नहीं होने चाहिए, वो किसी भी सदन के सदस्य नहीं होने चाहिए। तो दोस्तों न्यूनतम सीमा के बारे में पूछा गया है तो राज्यपाल के लिए न्यूनतम निर्धारित सीमा है 35 वर्ष। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल का सामान्य कार्यकाल होता है। दोस्तों वैसे तो राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर रहते हैं। दोस्तों इनका सामान्य कार्यकाल 5 वर्ष होता है और ये अपने पद पर तब तक बने रहते हैं जब तक कि किसी नए व्यक्ति को राज्यपाल न चुन लिया जाए। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा अधिकार राज्यपाल को नहीं है? पहला ऑप्शन है दोस्तों, मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है, जो कि दोस्तों सही है। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री व मंत्रिपरिषद की नियुक्ति की जाती है। मुख्यमंत्री की सलाह से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति, जी हाँ दोस्तों, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत ही अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी राज्यपाल द्वारा की जाती है। राज्य की कार्यपालिका की शक्ति सीमा में किसी सिद्ध दोष व्यक्ति के दंड को क्षमा करना, जी हाँ दोस्तों, यह भी कथन सही होगा। अनुच्छेद 161 के तहत राज्यपाल को यह अधिकार है कि वह किसी भी सिद्ध दोष व्यक्ति के दंड को क्षमा या कम कर सकते हैं। अगला ऑप्शन है दोस्तों, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति। जी नहीं दोस्तों, ये ऑप्शन, ये कथन दोस्तों गलत हो जाएगा। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा नहीं की जाती दोस्तों, ये अनुच्छेद 219 के तहत 219 के तहत राष्ट्रपति द्वारा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है। जो शपथ, शपथ उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को राज्यपाल द्वारा दिलाई जाती है। दोस्तों यहाँ पे राज्यपाल के अधिकार नहीं है उसके बारे में पूछा है तो दोस्तों ऑप्शन द इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रपति राजस्थान में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लगाया गया? तो दोस्तों अब तक राष्ट्रपति शासन राजस्थान में 4 बार लग चुका है। पहला दोस्तों राष्ट्रपति शासन 1967 में लगा था, दूसरा राष्ट्रपति शासन 1977 में लगा था, तीसरा राष्ट्रपति शासन 1980 में और चौथा राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ बानवे में लगा था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल अपने कार्यों के लिए किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो दोस्तों राज्यपाल अपने कार्यों के लिए राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन अ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल अध्यादेश जारी कर कानून बनाता है?
दोस्तों अनुच्छेद 213 के तहत राज्यपाल को अधिकार है कि वह अध्यादेश जारी करता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग करते समय राज्यपाल किसके प्रतिनिधि के तौर पर कार्य करता है? दोस्तों विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग करते हुए राज्यपाल संघीय सरकार के प्रति प्रतिनिधि के तौर पर कार्य करता है। इसका सही उत्तर जाएगा दोस्तों ऑप्शन द. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल निम्न में से किस विधेयक को राज्य विधानमंडल के समेत पुनर्विचार हेतु वापस नहीं भेज सकता? तो दोस्तों इन सभी विधेयकों में से वित्त विधेयक को राज्यपाल पुनर्विचार हेतु विधानमंडल के समक्ष वापस नहीं भेज सकता। इसका सही उत्तर जाएगा दोस्तों ऑप्शन। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य के राज्यपाल को पहचानिए जिनके कार्यकाल में राष्ट्रपति शासन लगाया गया और हटाया भी गया। तो दोस्तों इन सभी राज्यपालों में से रघुनंदन तिलक के समय, रघुनंदन तिलक जी के समय राष्ट्रपति शासन लगाया गया और इनके समय राष्ट्रपति शासन को हटाया भी गया। तो दोस्तों इसका सही उत्तर जाएगा ऑप्शन द. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान के निम्नलिखित मुख्यमंत्रियों में से कौन अपने संपूर्ण राजनीतिक जीवन में किसी राज्य के राज्यपाल नहीं रहे? तो दोस्तों इन सभी मुख्यमंत्रियों में से भैरव सिंह जी शेखावत अपने राजनीतिक जीवन में किसी भी राज्य के राज्यपाल नहीं रहे। बाकी दोस्तों हरिदेव जोशी जी, जगन्नाथ पहाड़िया जी और शिवचरण माथुर जी किसी न किसी राज्य के राज्यपाल रह चुके हैं। दोस्तों बता दें आपकी जानकारी के लिए कि भैरव सिंह जी शेखावत देश के ग्यारहवें उपराष्ट्रपति के पद पर रह चुके हैं और दोस्तों इनका कार्यकाल 2002 से 2007 के बीच था। तो दोस्तों इसका सही उत्तर जाएगा ऑप्शन ब, भैरव सिंह जी शेखावत किसी भी राज्य के राज्यपाल नहीं रहे, ये केवल हमारे भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर रह चुके हैं। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन राजस्थान के राज्यपाल द्वारा नियुक्त नहीं होते हैं? राजस्थान के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। जी हाँ दोस्तों, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। राजस्थान उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति, यह दोस्तों नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति द्वारा। अनुच्छेद 219 के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति और राज्य मानवाधिकार आयोग के सदस्यों की नियुक्ति ये भी दोस्तों राज्यपाल द्वारा की जाती है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर जाएगा ऑप्शन ब, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा नहीं होती, ये राष्ट्रपति द्वारा होती है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के अनुसार राज्यपाल राज्यपाल को जानकारी देना मुख्यमंत्री का क्या है दोस्तों? मुख्यमंत्री का दोस्तों ये कर्तव्य है। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत राज्यपाल को जानकारी देना मुख्यमंत्री का कर्तव्य है। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है? दोस्तों अनुच्छेद 200 के तहत राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी विधेयक को आरक्षित रख सकता है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ब। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान के निम्नलिखित राज्यपालों में से कौन राज्यपाल बनने के पूर्व राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य रहे हैं? तो दोस्तों इन सभी राज्यपालों में से रघुकुल तिलक जी राज्यपाल बनने से पूर्व लोक सेवा आयोग के सदस्य रह चुके हैं। ये दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठावन से 1960 के मध्य लोक सेवा आयोग के सदस्य रहे हैं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ब। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो दोस्तों इस सूची में मुख्यमंत्री है और उस, इस सूची में राज्यपाल है। तो दोस्तों भैरव सिंह जी शेखावत के समय राज्यपाल कौन थे? तो भैरव सिंह जी शेखावत के समय राज्यपाल थे रघुकुल तिलक जी। दोस्तों इनके समय राष्ट्रपति शासन लग चुका है। बरकतुल्ला खां के समय राज्यपाल थे सरदार जोगिंद्र सिंह। दोस्तों बरकतुल्ला खां राजस्थान के प्रथम अल्पसंख्यक और अंतिम अल्पसंख्यक मुख्यमंत्री रह चुके हैं। मोहनलाल सुखाड़िया के समय राज्यपाल थे संपूर्णानंद। यह भी दोस्तों इनके समय भी राष्ट्रपति शासन लग चुका है। और वसुंधरा राजे के समय राज्यपाल थे मदन लाल खुराना, जिन्होंने अपने पद से त्यागपत्र दे दिया था। दोस्तों यह <clears throat> सभी सुमेलित है, यानी अ में एक नंबर, ब में दो नंबर, स में तीन नंबर और दोस्तों द में चार नंबर। भैरव सिंह शेखावत के समय राज्यपाल थे रघुकुल तिलक, बरकतुल्ला खां के समय जोगिंद्र सिंह, मोहनलाल सुखाड़िया के समय संपूर्णानंद और दोस्तों वसुंधरा राजे के समय मदनलाल खुराना। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। निम्न विवरणों पर विचार करें। तो पहला है, पहला ऑप्शन है दोस्तों अनुच्छेद एक सौ सत्तावन के तहत राज्यपाल के पद के लिए दो योग्यता का निर्धारण है। जी हाँ दोस्तों, ये ऑप्शन सही है। राज्यपाल राज्य की व्यवस्थापिका का सदस्य होना चाहिए। जी नहीं दोस्तों, राज्यपाल किसी भी सदन का सदस्य नहीं होना चाहिए, चाहे वह विधान सभा हो चाहे विधान परिषद हो। नियुक्ति से पूर्व राज्यपाल को 40 वर्ष की आयु पूर्ण कर लेनी चाहिए। जी नहीं दोस्तों, राज्यपाल की आयु 35 वर्ष निर्धारित है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा केवल ऑप्शन अ, यानी अ। इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन अ होगा। बाकी ये दोस्तों दोनों कथन गलत है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा राज्यपाल के विशेष अभिभाषण से संबंधित है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ, अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत राज्यपाल अधिवेशन का संबोधन करता है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन अ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यपाल को विधानसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के सदस्य को मनोनीत करने का अधिकार है? तो दोस्तों अनुच्छेद 333 के तहत राज्यपाल को अधिकार है कि वह विधानसभा में एक एंग्लो इंडियन को मनोनीत कर सके। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ब। दोस्तों राज्यपाल द्वारा कितने सदस्य को मनोनीत किया जाता है? दोस्तों एक सदस्य को, यानी एक एंग्लो इंडियन को राज्यपाल मनोनीत कर सकता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान में राज्य का विधिक प्रमुख है। दोस्तों राजस्थान में राज्य का विधिक प्रमुख होता है राज्य का राज्यपाल। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन त। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान के राज्यपाल में निम्न में से कौन सी शक्ति निहित नहीं है? विधानसभा को आहूत करने की। जी हाँ दोस्तों, राज्यपाल विधानसभा को आहूत कर सकता है। विधानसभा को स्थगित करने की। जी नहीं दोस्तों, राज्यपाल विधानसभा को स्थगित नहीं कर सकता। विधानसभा को विघटन करने की। जी हाँ दोस्तों, राज्यपाल द्वारा विधानसभा को विघटित किया जा सकता है। विधानसभा के सत्रावसान की। जी हाँ, विधानसभा का सत्रह सत्रावसान भी राज्यपाल द्वारा किया जा सकता है। दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ब, राज्यपाल को स्थगित करने की शक्ति नहीं है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ब। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। नवीन प्रोटोकॉल के अंतर्गत अब राजस्थान के राज्यपाल को निम्नलिखित अभिवादन से संबोधित किया जाएगा। तो दोस्तों राज्यपाल को ऑनरेबल अंग्रेजी में माननीय राज्यपाल अथवा राज्यपाल महोदय हिंदी में इन शब्दों से राज्यपाल जी को संबोधित किया जाएगा, यानी इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है?
दोस्तों अनुच्छेद एक सौ चौपन राज्यपाल की कार्यपालिका की शक्ति। जी हाँ दोस्तों, ये सही सुमेलित है। अनुच्छेद 155 के तहत राज्यपाल की नियुक्ति। जी हाँ दोस्तों, अनुच्छेद 155 के तहत राष्ट्रपति द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाती है। अनुच्छेद 156 राज्यपाल की नियुक्ति की योग्यता है। जी नहीं दोस्तों, अनुच्छेद एक सौ छप्पन नहीं, अनुच्छेद एक सौ सत्तावन के तहत राज्यपाल की योग्यताओं का उल्लेख है। अनुच्छेद एक सौ तिरसठ राज्य मंत्री परिषद, ये भी दोस्तों सुमेलित है। तो दोस्तों इसमें सही सुमेलित कौन सा नहीं है? इसमें से सही सुमेलित नहीं है ऑप्शन सब। राज्यपाल की योग्यता का उल्लेख अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक राज्य के राज्यपाल के संदर्भ में निम्न कथनों में से कौन से सही है? पहला कथन है दोस्तों, राज्य की कार्यपालिका की शक्ति इनमें निहित है। जी हाँ दोस्तों, राज्य की कार्यपालिका की शक्ति राज्यपाल में निहित है। इनकी उम्र 35 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, इनकी नियुक्ति के समय इनकी उम्र 35 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। ये अपने पद पर राष्ट्रपति की मर्जी पर बने रहते हैं। जी हाँ, ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं। इनकी बर्खास्तगी के कारण संविधान में उल्लेखित है। जी नहीं दोस्तों, इनके बर्खास्तगी के कारण संविधान में उल्लेखित नहीं है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर जाएगा अ, ब और स, यानी अ, ब और स, ऑप्शन ब। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल को अध्यादेश जारी कर कानून बनाने की शक्ति प्रदान करता है? दोस्तों अनुच्छेद 213 के तहत राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है। इसका सही उत्तर जाएगा ऑप्शन ब। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल की अनुपस्थिति में उनके दायित्वों का निर्वहन कौन करता है? तो दोस्तों अनुच्छेद 160 में प्रावधान कि उनकी अनुपस्थिति के समय, यानी राज्यपाल की अनुपस्थिति के समय उनके दायित्वों का निर्वहन उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या अन्य न्यायाधीश द्वारा उनका दायित्वों का निर्वहन किया जाएगा। यानी दोस्तों अनुच्छेद 160 में राज्यपाल के आकस्मिक परिस्थितियों का उल्लेख है। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान विधानसभा का विघटन कौन करता है? तो दोस्तों राजस्थान विधानसभा का विघटन किया जाता है राज्यपाल द्वारा।
इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत किसकी सिफारिश पर राज्य के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है? दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राज्यपाल की सिफारिश पर राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य विधानसभा में आंग्ल भारतीयों का समुचित प्रतिनिधित्व नहीं होने पर राज्यपाल उस समुदाय में कितने सदस्यों को विधानसभा में मनोनीत कर सकता है? दोस्तों अनुच्छेद 333 में प्रावधान है कि राज्यपाल द्वारा एक एंग्लो इंडियन का मनोनयन मनोनयन राज्यपाल द्वारा किया जा सकता है। यानी दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ, यानी राज्यपाल द्वारा एक सदस्य का मनोनयन यानी एक आंग्ल भारतीय का मनोनयन किया जा सकता है। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल विधान परिषद में एक बटा छः सदस्यों को कितने वर्ष के लिए मनोनीत करता है? तो दोस्तों राज्यपाल छः वर्ष के लिए कला, साहित्य, खेल व शिक्षा क्षेत्र से जुड़े किसी भी सदस्यों को, यानी दोस्तों विधानसभा के एक बटा विधान परिषद के एक बटा छः सदस्यों का मनोनयन राज्यपाल द्वारा किया जा सकता है। इसका उल्लेख है दोस्तों अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन अ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश कब तक प्रभावी रहते हैं? दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स, विधानमंडल की बैठक शुरू होने से छह सप्ताह तक अध्यादेश प्रभावी रहता है। इसका उत्तर होगा ऑप्शन स। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। राज्यपाल होता है दोस्तों कार्यपालिका का मुखिया, जी हाँ। केंद्र एवं राज्य के मध्य सेतु, जी हाँ। राज्य का प्रथम नागरिक, जी हाँ। उपयुक्त सभी, यानी दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य विधानमंडल द्वारा पारित साधारण विधेयकों को राज्यपाल हस्ताक्षर किए बिना पुनर्विचार कितनी बार वापस लौटा सकता है? दोस्तों राज्यपाल केवल एक बार पुनर्विचार हेतु साधारण विधेयक को लौटा सकता है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन अ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल का पद रिक्त हो जाने पर उसके पद पर कौन कार्य करता है? दोस्तों राज्यपाल का पद रिक्त हो जाने पर राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या अन्य न्यायाधीश द्वारा उनके पद के कार्यों का निर्वहन किया जाता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। राज्यपाल द्वारा विधानसभा भंग कब की जाती है? स्वयं की इच्छा पर? जी नहीं दोस्तों, वह स्वयं की इच्छा पर विधानसभा को भंग नहीं कर सकता। मुख्यमंत्री की सिफारिश पर? जी हाँ, अगर मुख्यमंत्री सिफारिश करे तो विधानसभा को भंग किया जा सकता है। विशेष स्थितियों में केंद्र सरकार आदेश पर? जी हाँ, विशेष परिस्थितियों में केंद्र सरकार के आदेश पर विधानसभा को भंग कर सकता है। यानी दोस्तों ब अवस्था इसके सही उत्तर हो गए। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. चलते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान में राज प्रमुख का पद कब तक बना रहा? तो दोस्तों राजस्थान में राज प्रमुख का पद एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन तक बना रहा। बता दें दोस्तों, राज्य हमारे राज्य राजस्थान का एकीकरण एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पूर्ण हुआ था और दोस्तों राज्य का पुनर्गठन के बाद राज प्रमुख के पद को समाप्त कर दिया गया और इसके स्थान पर राज्यपाल का पद स्वीकृत किया गया। और दोस्तों राजस्थान के प्रथम व अंतिम राज प्रमुख कौन थे? राजस्थान के प्रथम अंतिम राज प्रमुख थे दोस्तों सवाई मान सिंह जी। इसका सही उत्तर जाएगा दोस्तों ऑप्शन स। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राज्य में आपातकाल लागू होने पर राज्य का शासन किसके नियंत्रण में रहता है? तो दोस्तों अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत आपातकाल लागू होने पर राज्य का शासन रहता है दोस्तों राज्यपाल के नियंत्रण में। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल अपने पद पर कब तक बना रहता है? दोस्तों राज्यपाल अपने पद पर राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत बने रहते हैं और उनका कार्यकाल होता है दोस्तों पाँच वर्ष। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान के वे राज्यपाल जिनका पद पर रहते हुए जिनका पद पर रहते हुए निधन हो गया। दोस्तों अब तक कुल चार राज्यपालों का पद पर रहते हुए निधन हो चुका है, जिनमें से निर्मल चंद जैन, दरबारा सिंह जी और दोस्तों शैलेंद्र सिंह और दोस्तों परबारा। अब तक चार राज्यपालों का अपने पद पर रहते हुए यानी राज्यपाल पद पर रहते हुए राजस्थान के चार राज्यपालों का निधन हो चुका है। निर्मल चंद जैन, दरबार सिंह, शैलेंद्र सिंह और दोस्तों परबारा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद किसी राज्य के राज्यपाल को समाधान की शक्ति प्रदान करता है? दोस्तों अनुच्छेद एक सौ इकसठ के तहत राज्यपाल को शक्ति प्राप्त है कि वह किसी भी सिद्ध दोष व्यक्ति के सजा को कम या माफ़ किया जा सकता है। दोस्तों ध्यान रहे कि मृत्यु सजा को माफ़ नहीं किया जा सकता दोस्तों, यह केवल कम की जा सकती है और सेना द्वारा दिया गया दंड को माफ़ नहीं किया जा सकता। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा जारी अध्यादेश ऑर्डिनेंस का अनुमोदन होना आवश्यक है। तो दोस्तों ऑर्डिनेंस का अनुमोदन राज्य की विधायिका द्वारा होना आवश्यक है। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ब। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों, राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिड़िया के समतुल्य, यह कथन किसने कहा था? दोस्तों यह कथन कहा था सरोजनी नायडू ने, जो दोस्तों हमारे स्वतंत्र भारत की प्रथम महिला राज्यपाल रही थी। ये रही थी दोस्तों यूपी की प्रथम महिला राज्यपाल। यह कथन कहा गया है सरोजनी नायडू द्वारा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल का वेतन मिलता है। दोस्तों राज्यपाल को वेतन मिलता है राज्य की संचित निधि से। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। तो दोस्तों जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। अनुच्छेद 233 के तहत जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। ध्यान रहे दोस्तों, यह जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति है, ना कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है और दोस्तों जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है राज्यपाल द्वारा, और इसका उल्लेख है अनुच्छेद 233 में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों, राज्य को आकस्मिक निधि किसके द्वारा संचालित की जाती है? दोस्तों राज्य की आकस्मिक निधि संचालित की जाती है राज्यपाल द्वारा। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ। और दोस्तों इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में है? इसका उल्लेख है दोस्तों अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में। दो सौ सड़सठ में उल्लेख है दोस्तों कि राज्य की आकस्मिक निधि का संचालन राज्यपाल द्वारा किया जाएगा। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य की कार्यपालिका में कौन शामिल नहीं होता? दोस्तों राज्य की कार्यकाला में कार्यपालिका में राज्यपाल शामिल होते हैं, मुख्यमंत्री शामिल होते हैं और मंत्रिपरिषद शामिल होते हैं। लोकायुक्त राज्य की कार्यपालिका में शामिल नहीं होते हैं। इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों ऑप्शन चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राज्यपाल के वेतन का उल्लेख है? दोस्तों अनुसूची दो में राज्यपाल के वेतन का उल्लेख है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ब। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल के पास निम्न में से कौन सी शक्ति प्राप्त नहीं है? कार्यपालिका शक्ति प्राप्त है। जी हाँ दोस्तों, राज्यपाल को कार्यपालिका की शक्ति प्राप्त है। राजनयिक शक्ति, जी नहीं दोस्तों, राज्यपाल को राजनयिक शक्ति प्राप्त नहीं, न्यायिक शक्ति और विधायी शक्ति भी राज्यपाल को प्राप्त है। इसका सही उत्तर जाएगा दोस्तों ऑप्शन ब, राज्यपाल को राजनयिक शक्ति यानी राजनीतिक शक्ति प्राप्त नहीं है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान के राज्यपाल जिन्हें बर्खास्त किया गया। दोस्तों रघुकुल तिलक को, रघुकुल तिलक राजस्थान के ऐसे राज्यपाल है जिन्हें अपने जिन्हें अपने पद से बर्खास्त किया गया था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान राज्य में किस राज्यपाल का कार्यकाल सबसे कम रहा? दोस्तों दरबारा सिंह का कार्यकाल सबसे कम रहा। इनका कार्यकाल केवल तेईस दिन का था। इनका पद पर रहते हुए निधन हो गया था। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन इनका कार्यकाल केवल तेईस दिन का था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों, राज्यपाल के बारे में निम्न में से कौन सा कथन गलत है? उच्च न्यायालय के अधीनस्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। अधीनस्थ न्यायालय, जी हाँ दोस्तों, अधीनस्थ न्यायालय यानी जिला न्यायालयों की नियुक्ति, जिला न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। यह कथन दोस्तों सही हो गया। राज्यपाल सदैव मंत्रिमंडल की सलाह पर कार्य करने को बाध्य है। राज्यपाल सदैव मंत्रिमंडल की सलाह पर कार्य करने को बाध्य है। जी नहीं दोस्तों, मंत्रिमंडल की सलाह पर कार्य करने को बाध्य नहीं है। वह राज्य का औपचारिक कार्यपालिका का प्रधान होता है। जी हाँ, ये भी दोस्तों ऑप्शन सही हो जाएगा। राज्य की औपचारिक कार्यपालिका का प्रधान होता है। दोस्तों यहाँ हमें गलत कथन के बारे में पूछा है। दोस्तों यहाँ गलत कथन हो जाएगा केवल दो, यानी ऑप्शन स। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न को सुमेलित कीजिए। अनुच्छेद एक सौ सत्तावन के तहत राज्यपाल की योग्यताओं का उल्लेख है। एक सौ पचपन के तहत राज्यपाल की नियुक्ति। दोस्तों एक सौ छप्पन के तहत राज्यपाल के पदावधि और एक सौ उनसाठ के तहत शपथ, राज्यपाल की शपथ। यानी दोस्तों ऑप्शन अ में तीन, यानी एक सौ सत्तावन में राज्यपाल की योग्यताएँ। ऑप्शन ब में होगा दोस्तों राज्यपाल की नियुक्ति, यानी इसमें होगा चार। ऑप्शन स में होगा दोस्तों राज्यपाल की पदावधि, यानी ऑप्शन एक। और अंतिम में अनुच्छेद एक सौ उनसाठ में राज्यपाल के शपथ का उल्लेख एक सौ उनसाठ में, यानी इसमें होगा दो, यानी तीन चार एक और दो।
चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य राजस्थान के राज्यपाल कुलाधिपति होते हैं। तो दोस्तों ये कुलाधिपति होते हैं सभी राज्य विश्वविद्यालयों के। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक राज्य के राज्यपाल के संदर्भ में निम्न कथनों में से सही है। राज्य की कार्यपालिका की शक्तियां इनमें निहित है। जी हाँ, राज्य की कार्यपालिका की शक्तियां राज्यपाल में निहित है। इनकी उम्र 35 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। जी हाँ, नियुक्ति के समय इनकी उम्र 35 वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। यह अपने पद पर राष्ट्रपति की मर्जी पर बने रहते हैं। जी हाँ, राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं। इनकी बर्खास्तगी के कारण संविधान में उल्लेखित है। जी नहीं दोस्तों, इनकी बर्खास्तगी का कारण संविधान में उल्लेखित नहीं है। राज्यपाल केवल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ, यानी एक, दो व तीन कथन सही है और चौथा कथन दोस्तों गलत है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में कौन सा अधिकार राज्यपाल को नहीं है? मुख्यमंत्री की नियुक्ति। जी हाँ दोस्तों, मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है और ये किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? ये की जाती है दोस्तों अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत। मुख्यमंत्री के सलाह से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति। जी हाँ, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी राज्यपाल द्वारा की जाती है। राज्य की कार्यपालिका की शक्ति सीमा के में सिद्ध दोष व्यक्ति के दंड को क्षमा करना। जी हाँ, ये दोस्तों रिपीट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा नहीं की जाती, यह नियुक्ति की जाती है राष्ट्रपति द्वारा। राज्यपाल द्वारा केवल इन्हें शपथ दिलाई जाती है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान में राज्यपाल के नियुक्ति संबंधी प्रक्रिया कहाँ से ग्रहण की गई? यह ग्रहण की गई दोस्तों कनाडा देश से। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान के पहले व एकमात्र राजप्रमुख कौन थे? तो राजस्थान के पहले व एक प्रमुख एकमात्र राजप्रमुख थे सवाई मान सिंह जी। राजप्रमुख का पद 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राज्यों के पुनर्गठन के बाद राजप्रमुख का पद समाप्त कर दिया गया और दोस्तों इसके स्थान पर राज्यपाल के पद को स्वीकृति प्रदान की गई। इसका उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन स। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य में राष्ट्रपति शासन के क्रम में राज्यपालों का सही क्रम है। दोस्तों राज्य में राष्ट्रपति शासन अब तक 4 बार लग चुका है। दोस्तों हमें बताना है कि इन सभी राज्यपालों में से राष्ट्रपति शासन सबसे पहले और सबसे अंतिम किनके समय में लगा? दोस्तों सबसे पहले राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ सड़सठ में संपूर्णानंद के समय लगा।
दोस्तों दूसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा, पहली बार राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ सड़सठ सड़सठ में दोस्तों, उन्नीस सौ सड़सठ में नहीं, उन्नीस सौ सड़सठ में। दूसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा उन्नीस सौ सतहत्तर में। और दोस्तों उन्नीस सौ सत्तर में सतहत्तर में राज्यपाल कौन थे? उस समय राज्यपाल थे वेदपाल त्यागी। तो दोस्तों एक नंबर पहले आएगा, उसके बाद चार नंबर, और दोस्तों तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा 1980 में, और 1980 के समय राज्यपाल थे रघुकुल तिलक। और दोस्तों अंतिम राष्ट्रपति शासन लगा था उन्नीस सौ बानवे में, और उस समय राज्यपाल थे एम चेन्ना रेड्डी, एम चेन्ना रेड्डी। तो एक नंबर पहले, उसके बाद चार नंबर, उसके बाद तीन नंबर और उसके बाद दो नंबर। यानी दोस्तों सबसे पहले राष्ट्रपति शासन लगने के समय राज्यपाल थे डॉक्टर संपूर्णानंद, जो कि उन्नीस सौ सड़सठ में लगा था। दूसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा था वेदपाल त्यागी के समय, यह लगा था उन्नीस सौ सतहत्तर में। तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा था उन्नीस सौ अस्सी में, उस समय राज्यपाल थे रघुकुल तिलक। और अंतिम बार राष्ट्रपति शासन लगा था एम चेन्ना रेड्डी के समय उन्नीस सौ बानवे में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? एक चार तीन दो, यानी ऑप्शन स इसका सही उत्तर होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रपति शासन अधिकतम लगाया जा सकता है। तो दोस्तों राष्ट्रपति शासन अधिकतम लगाया जा सकता है तीन वर्षों के लिए। संसद यानी दोस्तों लोकसभा और राज्यसभा में दोनों में अधिनियम पास होना चाहिए, जिसके तहत राष्ट्रपति शासन तीन वर्ष के लिए अधिकतम लगाया जा सकता है। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल जो भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति भी बनी। दोस्तों राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल थी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, जो हमारे देश भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति भी बनी। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस अनुच्छेद में राज्यपाल पद की आकस्मिक परिस्थितियों का उल्लेख है? तो दोस्तों ये उल्लेख है अनुच्छेद 160 में। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ब। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस संविधान संशोधन के तहत प्रावधान किया गया कि एक व्यक्ति दो या दो से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है? दोस्तों सातवें संविधान संशोधन के अंतर्गत प्रावधान किया गया कि एक व्यक्ति एक या दो या अधिक, दो से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल रह सकता है। यह किया गया दोस्तों सन 1956 में, जब राज्यों का पुनर्गठन किया गया था। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन अ।
चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस अनुच्छेद के तहत महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन अ, अनुच्छेद 165 के तहत राज्यपाल द्वारा महाधिवक्ता की नियुक्ति की जाती है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल द्वारा विश्वविद्यालय के कुलपतियों की नियुक्ति की जाती है? तो दोस्तों अनुच्छेद एक सौ के तहत राज्यपाल द्वारा विश्वविद्यालय के कुलपतियों की नियुक्ति की जाती है। इसका उत्तर भी दोस्तों सही हो जाएगा ऑप्शन अ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ दिलवाई जाती है। दोस्तों उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ दिलवाई जाती है राज्यपाल द्वारा। दो सौ अनु, अनुच्छेद 219 के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ राज्यपाल द्वारा दिलाई जाती है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के संविधान में निम्न में से किसके विरुद्ध अभियोग लगाने का प्रावधान नहीं है? दोस्तों राज्यपाल के विरुद्ध अभियोग लगाने का प्रावधान नहीं है। ये राष्ट्रपति द्वारा हटाए जा सकते हैं। ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर रहते हैं। बाकी दोस्तों राष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश और उपराष्ट्रपति इनके विरुद्ध अभियोग यानी महाभियोग लगाया जा सकता है। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन पर राज्यपाल के विरुद्ध अभियोग नहीं लगाया जा सकता। ये प्रावधान हमारे संविधान में नहीं है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के संविधान के अनुच्छेद 200 के अधीन राज्यपाल राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक पर अपनी अनुमति रोक सकता है। राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयकों को राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित रख सकता है। धन विधेयक के अतिरिक्त किसी विधेयक को विधानमंडल में पुनर्विचारार्थ यहाँ दोस्तों 200 अनुच्छेद 200 के तहत ये सभी प्रावधान सही है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सर, यानी ये सभी कथन अनुच्छेद 100 अनुच्छेद 200 के तहत ये सभी कथन सत्य है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य के राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है?
तो दोस्तों अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य विधानसभा में धन विधेयक केवल किसकी अनुशंसा से प्रस्तुत किया जा सकता है? तो राज्य विधानसभा में धन विधेयक राज्यपाल की अनुशंसा से ही प्रस्तुत किया जाता है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन द. चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल द्वारा जारी किया जाने वाला अध्यादेश कितने अवधि तक रहता है? दोस्तों राज्यपाल द्वारा जारी किया जाने वाला अध्यादेश छः माह तक रहता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल मुख्यमंत्री के शासन और प्रशासन से संबंधित किसी भी प्रकार की सूचना मांग सकता है? तो दोस्तों अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के तहत मुख्यमंत्री का कर्तव्य होता है कि वह राज्यपाल को शासन और प्रशासन से संबंधित किसी भी प्रकार की सूचना मांगे जाने पर राज्यपाल को वह सूचना देवे। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन अ। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिए। तो दोस्तों राष्ट्रपति शासन और उनके तत्कालीन राज्यपाल के संबंधित ये प्रश्न है दोस्तों। तो उन्नीस सौ सड़सठ में जब पहले बार राष्ट्रपति शासन लगा था उस समय तत्कालीन राज्यपाल थे दोस्तों संपूर्णानंद। उन्नीस सौ सतहत्तर में जब राष्ट्रपति शासन लगा था उस समय तत्कालीन राज्यपाल थे वेदपाल त्यागी। उन्नीस सौ अस्सी में जब राष्ट्रपति शासन लगा था उस समय थे रघुकुल तिलक तत्कालीन राज्यपाल। दोस्तों जब अंतिम बार उन्नीस सौ बानवे में जब राष्ट्रपति शासन लगा था उस समय तत्कालीन राज्यपाल थे एम चेन्ना रेड्डी। तो दोस्तों पहले ऑप्शन में हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी दोस्तों उन्नीस सौ सड़सठ में तत्कालीन राज्यपाल थे संपूर्णानंद। ऑप्शन ब में हो जाएगा एक नंबर, यानी दोस्तों उन्नीस सौ सतहत्तर में राज्यपाल थे वेदपाल त्यागी। और दोस्तों ऑप्शन स में हो जाएगा चार नंबर, यानी उन्नीस सौ अस्सी में राज्यपाल थे रघुकुल तिलक। और दोस्तों अंतिम यानी जब अंतिम बार राष्ट्रपति शासन उन्नीस सौ बानवे में लगा था तो उस समय राज्यपाल थे एम चेन्ना रेड्डी, यानी इसमें द में हो जाएगा तीन नंबर, यानी दो एक चार व तीन। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान में राज्यपाल कार्यकाल के दौरान कितने व्यक्तियों का निधन हो चुका है? दोस्तों अब तक राजस्थान में राज्यपाल के कार्यकाल के दौरान अब तक कुल चार व्यक्तियों का अपने पद पर रहते हुए निधन हो चुक हो, हो चुका है। दोस्तों ये चार व्यक्ति कौन थे? पहले थे एस के सिंह, यानी दोस्तों शैलेंद्र कुमार सिंह। दूसरे थे दोस्तों निर्मल चंद जैन, तीसरे थे दोस्तों दरबार सिंह, जिनका कार्यकाल सबसे कम था, केवल तेईस दिन का कार्यकाल था। दोस्तों चौथी थी प्रभा राव। ये दोस्तों चार राज्यपाल हैं जिनके कार्यकाल के दौरान इनका निधन हो चुका है। ये कौन कौन थे? एस के सिंह, निर्मल चंद जैन, दरबारा सिंह और दोस्तों प्रभा राव। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान में राज्यपाल के पद पर आसीन होने वाली महिलाएं। दोस्तों अब तक प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, प्रभा राव, दोस्तों मार्गरेट आल्वा, यानी दोस्तों एक, दो व चार इसका सही उत्तर होगा। अब तक राजस्थान में प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, प्रभा राव और दोस्तों मार्गरेट आल्वा राजस्थान की राज्यपाल रह चुकी है। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन द, एक, दो व चार। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के राज्यपाल से संबंधित निम्न कथनों पर ध्यान दीजिए। दोस्तों पहला कथन है वह जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए। जी नहीं दोस्तों, वह आवश्यक नहीं है कि वह जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए। उनकी आयु कम से कम पच्चीस वर्ष होनी जी नहीं दोस्तों, उनकी आयु पैंतीस वर्ष पूर्ण होनी चाहिए। एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, सातवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छप्पन के तहत प्रावधान है कि एक व्यक्ति एक से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल हो सकता है। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा केवल ऑप्शन तीन, यानी दोस्तों केवल कथन तीन सही होगा। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन द. चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों, राज्यपाल निम्नलिखित में से किन विषयों पर राष्ट्रपति को सिफारिश कर सकता है? दोस्तों राज्य मंत्री परिषद की बर्खास्तगी पर, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाना, राज्य विधानसभा का विघटन, राज्य में संवैधानिक मशीनरी ठप होना। तो दोस्तों राज्यपाल राज्य मंत्री परिषद की बर्खास्तगी पर राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर सकता है, राज्य विधानसभा के विघटन पर सिफारिश कर सकता है और दोस्तों राज्य में संवैधानिक मशीनरी ठप होने पर राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर सकता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन स, यानी एक, तीन व चार। इन परिस्थितियों में राज्यपाल राष्ट्रपति शासन के लिए सिफारिश कर सकता है। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों, राज्यपाल को किस अनुच्छेद के तहत स्वविवेकी शक्तियाँ प्राप्त है? दोस्तों राज्यपाल को अनुच्छेद एक के तहत स्वविवेकी शक्तियाँ प्राप्त है। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान में निम्नांकित राज्यपालों में से कौन राज्यपाल बनने से पूर्व राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य रहे हैं? दोस्तों रघुकुल तिलक राज्यपाल बनने से पूर्व लोक सेवा आयोग के सदस्य रह चुके हैं और उन्नीस सौ अट्ठावन से 1960 के बीच इनका कार्यकाल था। इस कार्यकाल में राज्य राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य रह चुके हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान के पूर्व सैन्य कर्मियों के हित लाभों के लिए समेकित निधि की प्रबंधक समिति के अध्यक्ष कौन है? दोस्तों राजस्थान के राज्यपाल पूर्व सैन्य कर्मी के हित लाभों के लिए अध्यक्ष होते हैं। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल राज्य में किसका प्रतिनिधि होता है? तो दोस्तों राज्यपाल राज्य में राष्ट्रपति का प्रतिनिधि होता है। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन स। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राजस्थान में निम्नांकित राज्यपालों में से कौन लोकसभा अध्यक्ष भी रहे हैं? तो दोस्तों इन राज्यपालों में से बलिराम भगत लोकसभा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन अ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, गुरुमुख निहाल सिंह को राजस्थान का प्रथम राज्यपाल नियुक्त किया गया था। तो दोस्तों गुरुमुख निहाल सिंह को राज्य का राज्यपाल कब नियुक्त किया गया था? यह नियुक्त किया गया था 25 अक्टूबर 1956 को। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन द. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल के कार्यकाल से संबंधित है? दोस्तों राज्यपाल के कार्यकाल का उल्लेख अनुच्छेद 156 में। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन ब। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्यपाल की प्रतिमाह वेतन कितना होता है? दोस्तों राज्यपाल का प्रतिमाह वेतन होता है तीन लाख पचास हजार। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन द. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, उपराज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो दोस्तों उपराज्यपाल की नियुक्ति भी राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ब। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार राज्य का अधिशासी प्रधान कौन होता है? दोस्तों राज्य का अधिशासी प्रधान राज्यपाल होता है। इसका भी सही उत्तर होगा ऑप्शन ब। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? दोस्तों अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अनुसार प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा, जो कि सही है। अनुच्छेद 233 के अनुसार जिला न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है राज्यपाल द्वारा, जो कि दोस्तों सही है। अनुच्छेद एक सौ उनसठ के तहत शपथ का प्रारूप है, राज्यपाल की शपथ का प्रारूप किसमें है? अनुच्छेद एक सौ उनसठ में, जो कि सही है। अनुच्छेद 219 के तहत अध्यादेश जारी करता है, जी नहीं दोस्तों, 219 के तहत अध्यादेश जारी नहीं करता राज्यपाल। अनुच्छेद 213 के तहत अध्यादेश जारी करता है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन द. चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? दोस्तों भारत की पहला महिला राज्यपाल सरोजनी नायडू थी, यानी दोस्तों स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल सरोजनी नायडू थी। और दोस्तों इन्हें यूपी यूपी राज्य का कार्यभार राज्यपाल के रूप में सौंपा गया था। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किसकी अनुमति के बिना राज्य की विधानसभा में कोई धन विधेयक पास नहीं हो सकता? तो दोस्तों राज्यपाल की अनुमति के बिना विधानसभा में कोई धन विधेयक पास नहीं हो सकता। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन द. चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसको महाभियोग के बिना हटाया जा सकता है? तो दोस्तों राज्यपाल को महाभियोग के द्वारा हटाया जा सकता है। दोस्तों राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं। इनको महाप्रयोग की प्रक्रिया के बिना इन्हें हटाया जा सकता है। और दोस्तों भारत के राष्ट्रपति, भारत के मुख्य न्यायाधीश और दोस्तों मुख्य निर्वाचन आयुक्त को हटाने के लिए महाभियोग की प्रक्रिया आवश्यक है। राज्यपाल को हटाने के लिए महाभियोग की प्रक्रिया आवश्यक नहीं है। तो दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन स। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों, किस अनुच्छेद के द्वारा बजट राज्यपाल के नाम से प्रस्तुत होता है? तो दोस्तों बजट का बजट अनुच्छेद दो सौ दो सौ दो के तहत राज्यपाल के नाम से प्रस्तुत किया जाता है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ब। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दोस्तों, राज्यपाल विधान परिषद में एक बटा छह सदस्यों का मनोनयन किस अनुच्छेद के तहत करता है? दोस्तों राज्यपाल एक सौ इकहत्तर अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर के तहत विधान परिषद में एक बटा छह सदस्यों का मनोनयन करता है। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन अ। तो धन्यवाद दोस्तों, यह महत्वपूर्ण सौ प्रश्न थे जो कि विभिन्न परीक्षाओं में, पिछली परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और दोस्तों ADDA MCQ GK को चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो में कुछ नए महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।